हेलो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे CSIR NET exam की mathematics की CSIR NET आपको पता है ये exam आपका NTA National Testing Agency अब online conduct करने लगा है सारा information तो आपको बहुत पहले से होगा लेकिन आपको ये समझ में आ रहा होगा कि पिछले डेड़ साल के आसपास से इसमें कोई exam नहीं हो रहा था और लोगों ने बहुत सारा ग्राउंड पर प्रोटेस्ट किया ट्विटर वगरा ट्रेंड कर आया तब गौवर्मेंट को देखके ही कहा जा सकता है कि अब आया उट पहाड के नीचे और चुकि अगले साल election year ही है तो इनकी नीच थोड़ी जल्दी खुल गई और डेट धीरे-धीरे इन्हों ने अनॉंस कर दिया है प्रेशर बनता है तो आपको पता ही है डेमोक्रिसी में फरक पड़ता ही है तो जो इसका CSIR internet मैं particularly mathematics की बात करूँगा mathematics की इसका डेट है 15th to 20th of September 2022 यह आपका डेट है अब मैं इस वीडियो में बहुत दिन के बाद वैसे चैनल पर मैं आया हूँ क्योंकि सारी classes recorded ही थी तो इसमें मैं यह बस आपको बताना चाहरा हूँ कि इन बचे हुए days में यानि आज क्या है first September है और first to suppose हमारे पास 15 to 20th में paper है तो मैं मान लेता हूँ कि first to 10th आपके पास time है तो इस दस दिन में आपको अपनी preparation को कैसे एक दम धार देनी है कैसे अपनी तयारी को best कर लेना है revise कैसे करना है और जो लोग basics जानते हैं वो 10 दिन में at least exam clear नहीं कर सकते लेकिन best तरीके से कैसे fight कर सकते हैं exam के लिए ठीक है क्योंकि कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन आपको यह समझना पड़ेगा कि जो beginner मेरी बात को सुन रहे होंगे उनको यह समझना होगा कि दस दिन तो देखो 10-15 दिन तो बहुत कम होते हैं तो वह ज्यादा से ज्यादा formula और basics पकड़ेंगे और previous year solve करेंगे उनकी in-depth study तो नहीं हो सकती 10-15 दिनों म लेकिन जो लोग channel से जुड़े हुए हैं जो बहुत दिन से पड़ रहे हैं question वगरा solve कर रहे हैं उन्होंने एक depth बनाया है basics उनकी अच्छे हैं previous year solve किया है उन्होंने हमारे channel पे हमारे app पे website पे जो mocks पड़े हुए उसको दिया है तो उमीद है कि इस बार भी हम पिछला record break क बहुत सारे selections इस बार हमारे इस एड़ेक्स channel से होंगे ठीक है तो मैं बात कर लेता हूँ कि इस पंदरा दिनों में या basically इन 10 दिनों में क्योंकि हो सकता है कि आपका पंदरा को paper हो तो एक दो दिन उसके पहले तो बच्चे उतनी study नहीं कर पाते बट यह मैं मान के चल रहा ह इसको कैसे utilize करो ले कैसे आप इसका use करोगे यानि इसका maximum benefit आपको मिल पाए तो इसके लिए सबसे पहले मैं फटा फट दो मिनट के अंदर बता देता हूँ कि आपका जो syllabus है सबको पता है लेकिन यहाँ पर मेरा syllabus बताने का मकसद यह है कि इसको 14-15 दिनों में कैसे इसको हम revise कर सकते हैं और किस topic पे कितना focus करना चाहिए पहले मैं प्योर वाला portion लिख देता हूँ वैसे प्योर और applied की कोई definition तो नहीं होती बड़ मैं पहले प्योर वाले portion पे आ जाता हूँ इधर मैं applied वाले portion रख दूँगा प्योर वाले में क्या क्या है मैं थोड़ा सा इसको short में रिखूंगा एक है आपका real ठीक है फिर दूसरे है आपका modern algebra जिसको abstract भी कहते हैं ठीक है syllabus की बात कर रहा हूँ अभी इसके अंदर क्या detail है उस पर नहीं जा रहा हूँ फिर उसके बाद आपका आता है linear algebra थोड़ा सा आपको जेलना पड़ेगा क्योंकि beginners भी सुन रहे होंगे तो उनको लिए बताना जरूरी है फिर उसके बाद है आपको complex जो बच्चे बोर हो रहे होंगे वह 1.5 पर लगा के फटाफट सुने क्योंकि हमें तो सारे बच्चों के लिए करना है उसके बाद है आप आपको और टोपलोजी फिर उसके बाद है आपका फंक्शनल एनालिस फंक्शनल फटाफट लिख लेते हैं अप्लाइड में क्या क्या है थोड़ा शॉर्ट में लिखेंगे है O, D, E मतलब ordinary differential equation P, D, E यानी partial differential equation C, O, V यानी calculus of variation फिर N, A मतलब numerical analysis फिर उसके बाद है आपका mechanics फिर last है आपका integral equation I, E ये तोटल और इसमें statistics का बहुत बड़ा portion है ये वाला portion मैं skip कर रहा हूं क्योंकि वो static sticks या pure static sticks के बच्चे उसको deal कर दें तो मैं यहां मैं आदसवला portion ले रहा हूं ठीक है तो सबसे पहले आपको मैं बता दूँ कि यहां पर आपके पास कुछ papers हैं कुछ papers यहां पर अब सवाल है कि भया पंदरा दिन में या 14 डेज में कैसे किया जा सकता है अब उसे साफ से देखे तो देखो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस यारा बारा पेपर्स हैं तो क्या क्या हम पढ़के जाएं बिगिनर्स को देखें यह वीडियो उनके लिए जिनके तैयारी एक दो महीने की है तो हम क्या क्या पढ़के जाएं कि फटा फटा हमारा काम हो जाए और उसको कैसे पढ़ें यह भी बहुत मुद्दे की और बहुत जरूरी बात कि उसको पढ़ना कैसे है तो मैं सजेस्ट करूंगा कि वह देखो चैनलोजी से एक दो क्वेशन आता ज्यादा ज्यादा सिर्मत्था नहीं मारना है पंदरा दिन में इसमें बेसिक दो तिन टॉपिक होते हैं उसको मैं बता दूंगा पढ़ना कैसे क्वेशन कैसा आता है फंक्शनल अनल्सिस से लिए इसका थोड़ा सा है लेकिन क्वेशन क कभी आता है कभी नहीं आता किक कर दो इसके के लिए सकशन कर रहा हूं जो इस पंदरा दिन में बैठा है और उसके लिए भी मैं स्कप करने के लिए बोल रहות कि जो अफ्विजिन मोर्हां मैं और कॉधिन मोर्हें तो चलिए चंध substitute का मया नहीं पढ़ना ज्यादा पुड अभी मैं बता दूँगा क्या question आता तब तो मुझे policy पकड़ ले जाएगी तो complex में एकदम rigid 5 question मिलते हैं section BC दोनों में linear, abstract और real यानि कार है पड़ना और लिनियर पर जोर देना और similarly complex में भी तो इतने से तुम्हारे pure में काफी questions आपके exam में पकड़ में आ जाएंगे similarly यहां पे जादा साइड में ये वलह है tv में सीधे सीधे क्वेशन मिलें और बढ़के नहीं जाओगे अपने मन से दिमाग लगाओगे जादू करी दिखाओगे फस जाओगे क्वेशन गलत हो जाएगा दिखर यहां पर कमेंट में तुफान में कैसे किष्टी निकलेगी वाहर यही अभी तो पंदरा दिन का टाइम बचा इसका मतलब तुफान सिर्प है नाव लेके किनारे पे बैटें अब जल्दी जल्दी त्यारी करनी है तो मेकैनिक्स में यह तो देखो सले बस इसका ज्यादा है कॉस्ट बंफिट नही अगर वो चीज़ें कर ली जो मैंने आपको मेंशन किया है और अंदर दे कंडिशन आपके बैसिक्स पहले से क्लियर है तो आप 14 दिन के revision plan में अब ये तो मैं नहीं कह सकता कि ये top कर जाओगे मैं ये कह सकता हूँ पूरी जिम्मेदारी से कि काफी high chances हैं कि आप इसमें अच्छा score करो अगर मान लो अच्छा score नहीं आता तो कम से कम इतना decent score आ जाएगा कि आपको थोड़ी सी motivation जरूर मिलेगी कि अ January end तक वो भी शायद हो जाए कि अब पता है आपको मैंने अभी अल्रेडी बताया था कि election year है तो government के उपर pressure है कि वही काम आपको जल्दी अल्दी खराना पड़ेगा तो अगर यहां से आप चूकते हो तो वहां पकड़ लोगे अगर यहां कर लेते हो तब तो अच्छी बा प्रशन चाहिए कि कैसे पड़ें क्या पड़ें क्या नहीं पड़ें एक applied के लिए बनाओंगा क्या पड़ें क्या नहीं पड़ें ठीक है तो pure हो सकता है इक पार्ण में बना दूँ यहीं सारे topics के लिए अलग अलग बना दूँ वो मैं inform कर दूँँगा और similarly applied के लिए हो सक आपकी at least guaranteed ना हो तो आप कम से कम success के बहुत close पहुंच जाए, ये महसूस करें कि बहुत आप सफलता के निकट है और आपका exam clear हो जाएगा, ठीक है इस वीडियो में इतना ही है, अगले वीडियो में pure mathematics को कैसे handle करेंगे, फटाक से में वीडियो, most probably कल तक में वीडियो लेके आ आप में करेंगे, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखो, पढ़ाई दुबा के करो, revision करो, और exam के लिए best of luck